तो उस समय भी तेज़ दर्द होता है। तो इन सभी मॉडरेट टू सीवियर जो पेन है उस सभी में इसका प्रयोग लिया जाता है। इस इंजेक्शन का प्रयोग जो सामान्य दर्द है उसमें नहीं लिया जाएगा, जो मध्यम से उच्च स्तर का दर्द है उसी में लिया जाएगा। वेलकम फ्रेंड्स, सो स्वागतम दोस्तों। pethidine एक सिंथेटिक ओपियोइड एनाल्जेसिक दवा है जो मॉर्फिन तथा कोडिन के सिमिलर पावरफुल इफेक्ट रखती है। pethidine फिनाइल पिपराडीन क्लास की दवा है जो मॉडरेट टू सीवियर पेन को ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाती है। pethidine को हम मेपेरिडीन नाम से भी जानते हैं। साथ ही यह म्यू ओपियोइड रिसेप्टर एगोनिस्ट के रूप में कार्य करता है, मतलब इस रिसेप्टर के कार्य को बढ़ाता है जिससे कि मरीज में दर्द को ठीक किया जा सके। यह pethidine टेबलेट तथा इंजेक्शन दोनों ही फॉर्म में बनाई जाती है, लेकिन इस वीडियो में हम pethidine injection के बारे में पूरी डिटेल जानेंगे। यदि इस इंजेक्शन की स्ट्रेंथ की बात की जाए तो यह इंजेक्शन 50 मिलीग्राम प्रति एक एम एल की स्ट्रेंथ बनाया जाता है। साथ ही इसकी जो पैकेजिंग होती है एक एम एल के एम्पुल पैकिंग में तथा दो एम एल की एम्पुल पैकिंग में होती है। जो एक एम एल का एम्पुल है उसमें 50 मिलीग्राम pethidine होगा और जो दो एम एल का एम्पुल है उसमें 100 मिलीग्राम pethidine होगा। और जब भी इस इंजेक्शन को आप मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाएंगे तो ये अपने जेनरिक नाम pethidine से तो आपको मिल ही जाएगा। इसके अलावा एक दो इसकी पॉपुलर ब्रांड है जिसमें सबसे पहली ब्रांड है verpat injection और दूसरी है Demerol injection. यह दोनों आपको कहीं पे भी मिल जाएगी। इन दोनों ही इंजेक्शन को आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं और इनको देखते ही आपको एक कंफ्यूजन जरूर से हुआ होगा कि Verpat पे तो pethidine लिखा है और Demerol पे meperidine लिखा है, तो दोनों ही अलग अलग इंजेक्शन होने चाहिए। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, अभी हमने जाना था pethidine को meperidine भी कहते हैं, दोनों एक ही इंजेक्शन है। और इसके अलावा भी यदि इसी सेम कंटेंट का कोई दूसरा इंजेक्शन भी आपको मिले तो उसे आप ले सकते हैं, उसका असर भी एक जैसा ही होगा। इसकी अगर प्राइस की बात की जाए तो जो एक एम एल का एम्पुल है यह आपको 60 से 70 रुपए की एम आर पी मिल जाता है और 5 एम एल की मल्टीपल पैकिंग में आता है तो इसकी जो प्राइस है वो भी मल्टीप्लाई हो जाएगी। अब अगर इसके यूजेस को जाने किन किन स्थितियों में इसका प्रयोग लिया जाता है तो जैसा अभी हमने जाना था ये ओपियोइड एनाल्जेसिक ग्रुप की दवा है, साथ ही मॉडरेट टू सीवियर पेन को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। कुछ पेनफुल स्थितियां जिसमें इसका प्रयोग लिया जाता है, जैसे यदि किसी महिला की डिलीवरी हो रही हो, वह बच्चे को जन्म दे रही हो, तो at the time of child birth बहुत ही सीवियर पेन होता है, बहुत तेज़ दर्द होता है, तो उस दर्द को ठीक करने के लिए यह इंजेक्शन प्रयोग लिया जाता है। किसी व्यक्ति को ड्यूरिंग द ऑपरेशन या पोस्ट ऑपरेटिव, ऑपरेशन के बाद में तेज़ दर्द हो रहा हो तब इसे दिया जाता है। और कई बार यह देखा गया एनेस्थीसिया देते समय भी व्यक्ति को तेज़ दर्द होता है, तो एनेस्थीसिया के ड्यूरिंग जो दर्द होता है उस समय भी यह इंजेक्शन दिया जाता है। और किसी किसी व्यक्ति में एनेस्थीसिया देने पर शिवरिंग होने लग जाती है, तो कई बार यह इंजेक्शन शिवरिंग को ठीक करने के लिए भी प्रयोग लिया जाता है। और कोई व्यक्ति है जिसको सीवियर एक्सीडेंटल इंजरी हुई हो, उसमें तेज़ दर्द हो रहा हो, किसी को मेजर बोन फ्रैक्चर हुआ हो तो उस समय भी तेज़ दर्द होता है, तो इन सभी मॉडरेट टू सीवियर जो पेन है उस सभी में इसका प्रयोग लिया जाता है। इस इंजेक्शन का प्रयोग जो सामान्य दर्द है उसमें नहीं लिया जाएगा, जो मध्यम से उच्च स्तर का दर्द है उसी में लिया जाएगा।
अब जान लेते हैं वह कौन-कौन से व्यक्ति है जिससे इस इंजेक्शन का प्रयोग नहीं करना चाहिए, उन्हें नहीं लगाना चाहिए। तो उसमें सबसे पहले वह व्यक्ति जो पास्ट में या कभी भी ओपियोइड एनाल्जेसिक जो दवाइयाँ हैं, ओपियोइड ग्रुप की दवाइयाँ हैं, उनसे एलर्जी के हाइपर सेंसिटिव हो। इसके अलावा किसी व्यक्ति को अस्थमा की शिकायत हो, ब्रीथिंग रिलेटेड प्रॉब्लम हो, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की समस्या हो, किसी को फिट्स आ रहे हो जिसे हम कन्वर्जन दौरे कहते हैं, ये फिट्स एपिलेप्सी के कारण या बिना एपिलेप्सी भी हो सकते हैं। किसी व्यक्ति को सीवियर हेड इंजरी हुई हो, कोई व्यक्ति है जो अल्कोहलिज्म बहुत ही ज़्यादा शराब पीता हो, हार्ट रेट किसी के फास्ट हो, या कोई व्यक्ति जो डायबिटीज़ का पेशेंट हो, तो इन सभी व्यक्तियों को यह इंजेक्शन नहीं लगाए जाते। या कोई व्यक्ति है जिसको किसी अन्य प्रकार की बीमारी है या कोई मेडिसिन चल रही है जैसे एम ए ओ इनहिबिटर, उन्हें भी यह दवा नहीं दी जाती। इसी कारण से आपकी जो मेडिसिन हिस्ट्री है तथा डिजीज हिस्ट्री है उसको पहले ही डॉक्टर को बता दें, जिससे कि प्रॉपर मेडिसिन आपको दी जा सके। अब हम जान लेते हैं इस इंजेक्शन को किस तरह से लगाया जाता है, इसकी रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या होती है, इसकी डोज क्या होती है। तो अगर इसके रूट की बात की जाए तो इस इंजेक्शन को I M intramuscular, S C subcutaneous तथा आई वी इंट्रावीनस सभी रूट से लगाया जा सकता है। जब एडल्ट व्यक्ति में इसे I am लगाया जाएगा तो उस समय इसकी जो डोज रहेगी वो होती है 25 मिलीग्राम से लगाकर 100 मिलीग्राम, यह इसकी डोज रहेगी, एक बार में इतना लगाया जाता है। और किसी व्यक्ति को अगर आई वी इंट्रावीनस डायरेक्ट नसों में लगाया जाएगा तो इसकी जो डोज है थोड़ी कम हो जाएगी, वो रहेगी 25 मिलीग्राम से लगाकर 50 मिलीग्राम, यह भी इसे स्लो लगाया जाएगा। और अगर बच्चों में इसकी डोज की बात की जाए तो उनमें बॉडी वेट के अकॉर्डिंग दी जाती है, जो 0.5 मिलीग्राम से लगाकर 2 मिलीग्राम प्रति किलोग्राम होता है। अगर एग्जाम्पल से समझे 10 किलो का अगर कोई बच्चा है तो उसे 5 मिलीग्राम से लगाकर 20 मिलीग्राम का इंजेक्शन लगाया जा सकता है, जो अलग-अलग कंडीशन में डॉक्टर द्वारा, अ, डिसाइड किया जाता है उसको कितने मिलीग्राम की आवश्यकता है। सामान्य तौर पर यही इसका बॉडी वेट के अकॉर्डिंग डोज होती है। और यह इंजेक्शन जब सिंगल डोज लगाई जाती है उसमें मरीज को काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। फिर भी यदि किसी को दर्द से ज़्यादा रिलीफ नहीं मिला है तो अगली डोज भी उसे लगाई जा सकती है, लेकिन जो दो डोज होती है उसके बीच में कम से कम 4 घंटे का अंतराल होना आवश्यक है। इस इंजेक्शन के बारे में एक विशेष बात आपको ज़रूर से ध्यान रखनी है कि इस इंजेक्शन का प्रयोग आपको लिमिटेड पीरियड के लिए करना है, जितना आपको डॉक्टर ने एडवाइस किया वही करना है। और मैं एक एडवाइस दूंगा आपको एस ओ एस, जब बहुत तेज दर्द हो उसी समय करना है, क्योंकि सामान्यतः यह देखा गया जब व्यक्ति इसको इंजेक्शन को लगाता है तो उसका दर्द बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है, जिस कारण से उसको रेगुलर यूज़ करने लग जाता है। बार बार यूज़ करने के कारण इसकी आदत मरीज को लग जाती है, एडिक्ट हो जाता है। अगर व्यक्ति इसका एडिक्ट हो जाता है इसको छोड़ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ओपियोइड ग्रुप की दवा है। तो इसको एडिक्शन के बचने के लिए इसका कम से कम प्रयोग करें, साथ ही डॉक्टर की देख रेख में तथा डॉक्टर की सलाह पे ही इसका प्रयोग करें।
अब video के लास्ट में जान लेते हैं इसके क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं। तो जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को चेस्ट में टाइटनेस लगने लग जाएगी, चेस्ट में वीजिंग के गरगराहट की आवाज़ आएगी, साथ ही नोज या तथा वोमिटिंग होने की स्थिति हो सकती है, श्वास लेने में समस्या रहेगी, चेहरे पर, होठ तथा आईलिड पर सूजन आ सकती है, स्किन पर रेशेस हो सकते हैं, फफोले हो सकते हैं, ईचिंग हो सकती है और कॉन्स्टिपेशन तथा डायरिया की समस्या भी इस इंजेक्शन को लगाने के बाद हो सकती है। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनडिजायरेबल इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, जिससे कि आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जा सके और फ्यूचर में इस इंजेक्शन का प्रयोग नहीं करें, आपको घातक समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों यह पूरी जानकारी थी Verpat injection के बारे में, जिसका कॉम्पोजिशन है pethidine, जिसके बारे में आप में से ही एक सब्सक्राइबर दोस्तों मुझे कमेंट किया था। उम्मीद करता हूं जो जानकारी आपको चाहिए थी वो आपको जोर से मिली होगी और video आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि video आपको पसंद आया तो video को जोर से Like करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को subscribe नहीं किया हो तो नीचे दिए बटन को दबाकर जोर से subscribe कर दें और जो पास में बेल आइकन है इसे जोर दबाएं, जिससे कि आने वाले video के सभी नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके और मेरे सभी video आप मुफ्त में देख सकें। आप थे अपने दोस्त mohit dadhich के साथ, देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.